हेलो फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे भाई IIT DHANBAD ने कुछ प्रोजेक्ट्स निकाले हैं, उन प्रोजेक्ट्स की क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, कैसे हम फॉर्म भर सकते हैं और उन प्रोजेक्ट्स के बारे में हम कैसे पूरी जानकारी जान सकते हैं, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। और उनकी लास्ट डेट क्या है वो भी आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। चलिए बात करें, देखिए ये लिखा हुआ है Indian Institute of Technology ISM Dhanbad. तो ये देखिए पूरी डिटेल दे रखी है, project information page, important links दे रखे हैं। देखिए डिपार्टमेंट मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में पोस्ट है, प्रोजेक्ट एसआरएफ की डिटेल के लिए लिंक दे रखा, लास्ट डेट 4 अगस्त है। और देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में है, प्रोजेक्ट है जेआरएफ की, फॉर डिटेल ये दे रखा है। और इसके जो प्रोजेक्ट इन्वेस्टिगेटर हैं वो प्रोफेसर कौशिक हैं और ये 8 अगस्त इसकी लास्ट, सॉरी 20 अगस्त इसकी लास्ट डेट है। इसी तरीके देखिए सारे प्रोजेक्ट्स दे रखे हैं, कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट के दे रखे हैं, फिजिक्स के दे रखे हैं, माइनिंग इंजीनियरिंग के दे रखे हैं। तो ये बहुत अच्छी अच्छी जॉब्स हैं प्रोजेक्ट्स की, तो आप इसको कर सकते हैं। तो मैं एक दो आपको के बारे में पूरी जानकारी दे देता हूं और जिसको पूरी जानकारी चाहिए वो उसका लिंक मैं बता दूंगा आपको, ये कहां से जा सकते हैं, आप इसके बारे में पूरी डिटेल जान सकते हैं। तो चलिए, जैसे कि थर्ड नंबर वाला इन्वायरमेंटल साइंस का, जिसमें जो पोस्ट है प्रोजेक्ट जेआरएफ की, इसके बारे में पूरी जानकारी जानते हैं। तो ये देखिए फॉर डिटेल है, तो यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिएगा सिंपल सा। तो देखिए पूरा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो देखिए ये वाली प्रोजेक्ट है, इसकी डेट कब रिलीज़ हुआ था, 28 जुलाई को रिलीज़ किया गया था, ठीक है। अब देखिए पोजीशन है आपकी रिसर्च एसोसिएट की है, ठीक है। अब नंबर ऑफ पोजीशन 1 है, टाइटल ऑफ द प्रोजेक्ट ये दे रखा है, इसके प्रिंसिपल यानी PI principal investigator professor Jairam हैं, डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स है, टाइटल ये दे रखा है। और देखिए फेलोशिप आपको कितनी मिलेगी, 56,400 इंक्लूडेड एचआरए, ठीक है। लास्ट डेट आपकी ये दे रखी है और ये इसेंशियल क्वालिफिकेशन है, ये सारी आप देख लीजिएगा। ये एक्सपीरियंस दे मांग रखा है, 35 year years on the last date of the filling form है, ये सारी चीज़ें आपकी दे रखी हैं। और आपको ये देखिए लिख रखा है short listed candidate will be informed for the date of interview, मतलब जो शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे उनको डेट ऑफ इंटरव्यू के लिए इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ठीक है। ये अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो ये देखिए आपको ये इनकी मेल आईडी दे रखी है, आप यहाँ से उनको कांटेक्ट कर लें, ठीक है। एक दो के बारे में मैं और आपको बता दूं तो, और मैं एक दो के बारे में बता दूं, चलिए मैं पहले वाला देख देता हूं, जो ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, फॉर मोर डिटेल इसको हम लोग देख लेते हैं। तो ये देखिए ये, ये भी है J R F S R F position का प्रोजेक्ट है, पोजीशन, नंबर ऑफ पोजीशन कितनी है 1, ये टाइटल ऑफ द प्रोजेक्ट दे रखा है, ठीक है। ये पी आई का नाम ये दे रखा है, प्रोजेक्ट ये दे रखा है। इनिशियली 6 मंथ का होगा, this can be extended for period 1 year till end project, ठीक है। मतलब 6 मंथ का इनिशियल रखा जाएगा, अगर इसको एक्सटेंड करना हुआ तो 1 ईयर का कर दिया जाएगा। आपको जॉब डिस्क्रिप्शन लिखना पड़ेगा, ये दे रखा है पूरा।
ठीक है, principal, enrolment N A, essential qualification ये दे रखी है, बीटेक, एमटेक, ये सारी चीज़ें आपको दे रखी है। एज रिलैक्सेशन, 30 ईयर है और एज रिलैक्सेशन ये दे रखा है। वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको। फेलोशिप आपको कितनी दी जाएगी, 31,000, ठीक है। Application along with CV can be send through the mail, आपको अपनी सीवी यहाँ पे सेंड करनी है इस मेल आईडी पे। Short listed candidates will be informed on the date of interview, वो इन्फॉर्म कर दिए जाएंगे। सारी चीज़ें यहाँ पर दे रखी है। इसको पहले आप, मैं आपको यही कहूँगा, पहले आप इसकी वेबसाइट पर जाइएगा और बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा, फिर अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। मैं एक दो और बता दूं, जैसे लास्ट वाला प्रोजेक्ट, माइनिंग इंजीनियरिंग में है, ये वाला भी एक बार बता दूं, computer science and engineering project JRF की है, ठीक है। इसकी 10 अगस्त लास्ट डेट है, ये भी आप देख लीजिएगा, सारे आप आराम से देख लीजिएगा, ठीक है। इसमें नंबर ऑफ पोजीशन कितनी है, 1, इसके पीआई का नाम ये दे रखा है, ठीक है। और essential qualification M, M tech हो, पीएचडी मिनिमम, ये सारी चीज़ें आपको दे रखी हैं, ठीक है। और qualification GATE NET will be preferred, ठीक है। आपको फेलोशिप 31,000 दी जाएगी या एंड, अ, 35,000 per month for SRF, ठीक है। ईमेल फॉर सीवी, आप यहाँ पे अपनी ईमेल सीवी को ईमेल कर दे, वैसा ही आपको शॉर्ट लिस्टेड होंगे तो आपको ईमेल करके, अ, बताया जाएगा। तो देख लीजिएगा सारी चीज़ें, आप बहुत ध्यान से केयरफुली पढ़िएगा। ये इतनी सारी निकली हुई हैं पोस्टें, ठीक है, उस हिसाब से आप देख लीजिएगा, बहुत ध्यान से आप पढ़िएगा। अब मैं आपको बता दूं यहाँ तक पहुँचा कैसे जाता है, तो मैं सिंपली आपको बता दूं, कुछ नहीं करना है, गूगल पे IIT DHANBAD project डाल दीजिएगा, IIT DHANBAD project गया, ये देखिए लिख के आ गया प्रोजेक्ट इंफॉर्मेशन पेज, सिंपल इसको क्लिक कर दीजिए, ये आ गया। तो सबसे पहले आप इनको ध्यान से पढ़ लीजिएगा, फिर उसके बाद अप्लाई कीजिएगा। हमारे चैनल Competitionwell पर कंपटीशन लेवल की सभी तैयारी कराई जाती है और हर कंपटीशन के एक्सपर्ट को बुलाया जाता है उनके एडवाइस के लिए। सो प्लीज़ हमारे चैनल Competitionwell को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.